दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको राजस्तान में सिचुएटेड जैपूर के टॉप 12 डेसिनेशन बताने वलाओं तो चलिए जल्दी से वीडियो का शुरू करते हैं इस लिस्ट में पहली डेसिनेशन है सिटी पैलेस इस जगा के लिए आपको एंट्री फीस देनी होगी जो की है 200 रुपे पर पर सा यहाँ पर आप देख सकते हो मुबारक महल ताज महल के बाद इडिया में ये सेकिंड बिल्डिंग है जो की हर साइड से एक जैसी ही दिखती है यहाँ के राजा के महमान सबसे पहले यहीं आते थे 1959 में इस महल को म्यूजियम एंड टेक्स्टैल गैलरी बना दिया जहाँ पर आप राजा एंड रानी के क्लोथ्स देख सकते हो सिटी पैलेस में आप और भी काफी जगा देख सकते हो जैसे की आर्ट गैलरी, वेपन गैलरी जहाँ आपको काफी सारे पुराने वेपन्स देखने को मिलेंगे इन दोनों ही गैलरी में फोटोज लेना अलाउट नहीं है इसके अलावा आप यहाँ विजिट कर सकते हैं दिवाने खास एंड दिवाने आम दिवाने खास में कैमरा अलाउट है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे सिल्वर के बने जग जो की वर्ल के बिगस जग है इन जग की हाइट है 5.3 फीट एंड वेट है 340 किलो विदाउट वोटर पानी के साथ इसका वेट हो जाता है 4000 किलो इसका नाम Guinness Book of World Record में भी दर्ज है दिवाने आम में आप गैलरीज विजिट कर सकते हैं नेक्स प्लेज जहां विजिट कर सकते हैं वो है हवा महल यहां की एंट्री पीस है 50 रुपे पर परसर हवा महल देखने में बहुत सुंदर लगता है और इस महल में 953 विंडोस बनी हुई है यहां एंट्र करते ही सबसे पहले आपको fountain दिखेगा जहां आप अच्छी photos क्लिक करवा सकते हो इसके बाद आप वहां के local songs and music enjoy कर सकते हो जो कि आपको वहां के local artist live सुनाएंगे हवा महल में काफी सारे rooms भी बने हुए है यहां एंट्र करने के बाद आपको लगेगा जैसे आप किसी भूल भूलगया में आगे हो हवा महल के सामने कुछ restaurants भी बने हुए है जहां बैट कर आप हवा महल का front view enjoy कर सकते हैं इस list में next place है नहारगर फोड आप अपने vehicle से इस जगा तक पहुं सकते हो या फिर आप bike hire करके भी यहां आ सकते हो इसके रास्ते में काफी सारे sharp turns हैं तो बस उनका ध्यान लखना इस फोड से आपको बहुत beautiful नजारा देखने को मिलेगा नहारगर फोड का close होने का time रात का है इसलिए इवन आप रात के 9 बजे भी यहां एंटर कर सकते हो यहां से आपको बहुत beautiful night view देखने को मिलेगा पूरी city का जरा नजारा देखो कितना खूबसूरत लग रहे नेक्स प्लेस है Amber Fort यह fort राजा मान सिंग ने बनवाया था इस fort में आप stairs के दुरू पहुंच सकते हो या फिर आप elephant ride लेकर भी आ सकते हो यह fort बहुत ज़्यादा बड़ा है यहां आपको 2-3 घंटे लग जाएंगे यहां पर आपको देखने को मिलेगा बुगल और Indian Historical Arts and Paintings यहां पर आपको शीश मेल भी देखने को मिलेगा अगर आप यहां पर जाओ तो शीला माता मंदिर भी ज़रूर विजिट करना वो इस fort में ही बना हुए इसके बाद next place आप विजिट कर सकते हैं वो है Albert Hall Museum यह काफी beautiful architecture building है और इसका निर्मान हुआ था 1867 में इस museum में आप देख सकते हो coins, furniture, iron and wooden crafts, international art, paintings, musical instruments, scale art, marble art, metal art and और भी बहुत कुछ यहां पर आपको Chinese, European, Indian, Greek and और भी बहुत सारे arts and history का पदा जलेगा In short आपको इस जगा पर राजिस्तान की history देखने को मिलेगी जिसको देखने maximum tourist यहां पर आते हैं इस जगा पर tourist के लिए audio guide भी available है या फिर आप guide भी ले सकते हो अपनी convenience के साब से बहुत ही जादा beautiful है अगर आप चैपूर आओ तो यहां पर ज़रूर visit करना इस जगा पर आपको एक Egyptian mummy भी देखने को मिलेगी नेक्स प्लेस जहां visit कर सकते हैं वो है जैगर फोर्ट जैगर फोर्ट हरजार साल से भी पुराना फोर्ट है यहां की entry ticket का price है 200 रुपे पर परसन इस फोर्ट से आपको अरावली hills का बहुत अच्छा view देखने को मिलेगा इस फोर्ट में आप तोप कैसे बनती है वो भी देख सकते हैं इस फोर्ट की खास बात यह है कि यहां पर दुनिया की सबसे बड़ी तोप on wheels present है जो की सिर्फ एक बार use हुई थी वो भी टेस्टिंग के लिए इस तोप की range है 35 km इस तोप का गोला जहां पर गिरा था उस दगा को lake बना दिया और उस lake का नाम है गोली मार लेग यहां पर एक खूफिया तहकाना भी मुझूद है जहां पर खजाना चुपाया जाता था और यह पानी के नीचे बना हुए है साथ ही साथ यहां पर बहुत सारी tunnels भी बनी हुए है आप यह बात जानकर हैरान होगे कि एक tunnel जैगर fort से अमेर fort तक भी जाती है यह fort defense के लिए बनाया गया था और इस fort में आपको पुराने weapons, dresses, tools यह सब देखने को मिलेगा दोस्तों अगर आपको वीडियो informative लग रही है तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe जरूर कर देना और comment करके जरूर बताना कि आप जैपूर का विजिट करने वाले है इसके बाद next place जहां विजिट कर सकते हैं वो है बिरला मंदिर ये जगा मोती दुंगरी पहाड़ी पर बनी हुई है और ये मंदिर बहुत ही ज़्यादा खूपसूरत है बिरला मंदिर को लक्षमी नरैन मंदिर के नाम से भी जाना जाता है ये मंदिर भारत में बने और बिरला मंदिर का ही पार्ट है ये मंदिर विश्नु जी की पतनी, दर्म की देवी लक्ष्मी जी को समर्पित है और इस मंदिर में भोलेनाज जी की भी मूर्ति स्थापित है ये मंदिर वाइट मार्भल से बना हुए है, जिससे इस मंदिर की खूपसूरती और बहुँ जादा बढ़ जाती है बिरला मंदिर के बाहर एक बहुत प्यारा गार्डन भी बना हुए है संसेट के टाइम आप इस मंदिर में जरूर प्रेजेंट रहना आपको बहुत अच्छा लगेगा जैपूर आओ तो इस जगा को अपनी लिस्ट में जरूर रखना नेक्स प्लेज जो आप विजिट कर सकते हैं वो है पत्रिका गेट ये जगा न्यू जैपूर में बनी हुई है पत्रिका गेट की दूरी रेलवे सेशन से है 13 किलोमेटर और हवा महल से है 9 किलोमेटर पत्रिका गेट जाते हुए आप रास्ते में Albert Hall Museum, हवा महल और बिरला मंदिर विजिट कर सकते हैं ये पत्रिका गेट काफी बड़ा बना हुआ है और यहां से आप एंटर कर सकते हो जवार सरकल गार्डन में जो की बहुत ही ज़ादा Instagramable स्पोर्ट है पत्रिका गेट में एंटरे की कोई भी फीस नहीं है और यह पूरा टाइम खुला रहता है यहां पर आप morning के टाइम विजिट करना उस टाइम crowd बहुत जादा नहीं होता है यह जगा पर आप traditional architecture लेख सकते हो और यह place Instagram Reels के लिए बहुत जादा famous है साथ ही साथ काफी लोग यहां पर अपनी pre wedding shoot के लिए भी आते हैं नेक्स प्लेस है जंतर मंतर जंतर का मतलब होता है machine और मंतर का मतलब होता है calculate तो जंतर मंतर का मतलब बनता है वो machine जो calculate करती है किसी चीज को इंडिया में 5 जंतर मंतर बने हुए हैं लेकिन सबसे बड़ा जंतर मंतर जैपूर में है यहां पर आपको 14 different types के devices देखने को मिलेंगे जो पुराने समय में use होते थे time और distance को measure करने के लिए यहां आपको वो device देखने को मिलेंगे जो 300 साल पहले बने थे और आज भी उनकी accuracy modern technology को पीछे छोड़ देती है यह जंतर मंतर बाकी जंतर मंतर के जैसा नहीं है यहां आपको history की काफी जादा knowledge मिलेगी मैं आपको suggest करूँगा कि यहां आप एक guide भी कर लेना next place जहां visit कर सकते हैं वो है गयतोर की छतरिया यहां visit करने की timing है सुबे 9 बजे से शाम 6 बजे तक यह जगा राजस्तान की राजसी शासकों का शमशांगार था इस जगा की entry fees भी है जो की है 30 रुपे पर परसन वैसे तो इस जगा के साथ काफी दुख जुड़ा हुआ है लेकिन फिर भी इस जगा को बहुत ही सुंदर वे में present किया हुआ है यहां पर बहुत जादा लोग नहीं पहुंचते हैं मैं आपको suggest करूँगा की एक visit आप यहां पर भी जरूर करने अब बात करते हैं next place की जो की है चोकीदानी चोकीदानी जैपूर की बहुत famous place है यहां आपको राजस्थान के अलगलग culture के बारे में पता चलेगा यहां आप आकर dinner कर सकते हैं और साथ ही साथ बहुत सारी चीज़े explore कर सकते हैं यहां की entry की टिकेट है 1000 रूपे per person अंदर आपको puppet dance, camel ride, head massage, boating, museum, games और बहुत सारी चीज़े देखने को मिलेगी यहां पर आपको India की हर city की history देखने को मिलेगी जो की देखने में आपको काफी अच्छा लगेगा यहां पर आप shopping भी कर सकते हो जैपूर जाओ तो चोकीदानी ज़रूर विजिट करना नेक्स प्लेज जहां विजिट कर सकते हैं वो है जल महल इसका निर्मान हुआ था 1799 में जैसे कि इसका नाम है जल महल वैसा ही यह बना हुआ है पानी के एकदम बीच में जल महल में कोई भी रूम नहीं बना हुआ है बताया जाता है कि यहां पर राजा एंड रानी टाइम स्पेंड करने आते थे इसके अलावा जो भी उनके इवेंट्स एंड फंक्शन्स होते थे वो भी उस टाइंग के राजा यहीं और्गनाईज करवाते थे इसके रूफटोप पर एक बहुत खुबसुरत गार्डन बना हुए जो कि राजिस्तान का हाइस रूफटोप गार्डन है इस महल में राजा अपने महमानों को भी लेकर आते थे इस महल में काफी बीडिफुल आर्ट बनी हुई है जिसे देखकर आप हिस्ट्री के बारे में जान सकते हैं ये थी टॉप 12 डेसिनेशन जैपूर की ऐसी ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहीं